जय हिंद दोस्तों। दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel education your future में। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं class 10th science के मोस्ट इंपॉर्टेंट लघु उत्तरीय प्रश्न, जो आपके एग्जाम में दोस्तों 20 नंबर का पूछा जाएगा। ये जो 20 नंबर का प्रश्न आएगा ये आपके एग्जाम में बहुत अहम भूमिका निभाएगा दोस्तों। और दोस्तों मैं कम से कम 30 से 35 क्वेश्चन कराऊंगा यहाँ पे आपका दोस्तों लघु उत्तरीय प्रश्न में। यदि आप सभी को तैयार कर लेते हो तो यहाँ पे आपका 20 नंबर पक्का हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों बने रहिए मेरे साथ, मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूं। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। बेल आइकन को प्रेस करने से आपको ये फायदा होगा कि जो भी वीडियो मैं जब भी अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास पहुंचेगा। तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन को हम देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन है, प्रकाश के अपवर्तनांक के नियमों का उल्लेख कीजिए। प्रकाश के अपवर्तनांक के नियमों का उल्लेख कीजिए। दोस्तों जितने भी क्वेश्चन करा रहा हूं बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब ध्यान दीजिए, प्रकाश के सिर्फ दो नियम होते हैं, प्रथम नियम और द्वितीय नियम। तो पहले नियम को देख लेते हैं दोस्तों। आपतित किरण, अपवर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर खींचा गया अभिलंब तीनों एक ही तल में होता है। यह आपका हो गया प्रकाश अपवर्तनांक के प्रथम नियम, ठीक है। द्वितीय नियम है, किन्हीं दो माध्यमों के लिए आपतन कोण आई की ज्या साइन की ज्या, ज्या को हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं दोस्तों, साइन, ठीक है, तथा अपवर्तन कोण आर की ज्या साइन का अनुपात एक नियतांक होता है, ठीक है। तो आपको बता दें दोस्तों, साइन क्या बोला यहाँ पे, कोण आई की ज्या को मैंने साइन माना है तो साइन आई हो जाएगा अपान साइन आर, क्योंकि अनुपात का नियतांक बराबर किसके होता है, एक नियतांक का होता है, ठीक है। ये जो द्वितीय नियम है प्रकाश के अपवर्तनांक को, इसे स्नेल का नियम भी कहते हैं। अगर आपसे पूछ ले स्नेल का नियम लिखिए तो वो जब भी पूछेगा तो लघुत्तरीय प्रश्नों में पूछेगा, ठीक है। तो याद रखिएगा ये द्वितीय नियम को तैयार कर लेना है। और लघु उत्तरीय प्रश्न में जब पूछेगा तो दोनों नियम पूछेगा, याद रखिएगा, ठीक है। तो दोनों नियम को आप तैयार रखिए, यहां से आपका कंफर्म है कि यहां से प्रश्न एक आएगा तो आएगा ही, ठीक है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं, question number two. Question number two है आपका, प्रतिरोध क्या है, यह किन किन बातों पर निर्भर करता है। अथवा आपसे प्रश्न इस प्रकार से पूछा जा सकता है, प्रतिरोध से क्या तात्पर्य है, यह किन किन बातों पर निर्भर करता है। या तो आपसे प्रश्न इस प्रकार से पूछा जा सकता है, विद्युत प्रतिरोध क्या है, इसका मात्रक लिखिए। तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, जैसा प्रश्न पूछेगा वैसे आपको यहाँ पे इसको हल करना है, किसका उत्तर लिखना है, ठीक है। तो ध्यान दीजिए दोस्तों, यहां से मैं बता दूं, यहां से तीन प्रकार के प्रश्न बनेंगे, ठीक है। तो तीनों को आप ध्यान रखिएगा, अभी थोड़ा चेंज करके दे देगा तो आप कंफ्यूजन पड़ जाओगे कि ये क्वेश्चन सर तो बताए नहीं थे। तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, ये आप मेन वर्डों को पकड़िए, उसके बाद आपसे क्वेश्चन में कितना भी घुमा फिरा के पूछे आंसर आपको यही लिखना है, ठीक है। चलिए देखिए दोस्तों, ये तो प्रश्न हो गया। पहले हम विद्युत प्रतिरोध का परिभाषा जान लेते हैं। देखिए, किसी चालक का वह गुण जिसके कारण वह उसमें प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा के प्रवाह का विरोध करता है, चालक का विद्युत प्रतिरोध कहलाता है। अब इसे हम किससे व्यक्त करते हैं? कैपिटल आर से व्यक्त करते हैं। यदि किसी चालक के सिरों के बीच विभवांतर क्या हो, वी वोल्ट हो, तथा चालक में प्रवाहित धारा आई एम्पियर हो, तो चालक का प्रतिरोध क्या होगा? तो ध्यान दीजिए दोस्तों, प्रतिरोध बराबर होता है विभवांतर बट्टे धारा। ठीक है, प्रतिरोध को हम आर से व्यक्त करते हैं, विभवांतर को वी से व्यक्त करते हैं, और धारा को हम किससे व्यक्त करते हैं? आई से। ठीक है, अब आपसे पूछा है प्रतिरोध क्या है, ये तो आपने लिख दिया यहाँ पे। फिर बोला इसका मात्रक ज्ञात कीजिए। ठीक है, मात्रक लिखिए। तो ध्यान दीजिए दोस्तों, मात्रक लिखते कैसे हैं, इसको भी देख लीजिए। किसका मात्रक निकालना है? प्रतिरोध का। तो यहां लिखिए प्रतिरोध का मात्रक। अब सूत्र क्या होता है? विभवांतर बट्टे धारा। तो विभवांतर का मात्रक क्या होता है? वोल्ट, और धारा क्या होता है? एम्पियर। तो या आप लिख सकते हैं इसका मात्रक वोल्ट प्रति एम्पियर होता है, या वोल्ट प्रति एम्पियर को हम ओम भी कह सकते हैं। ठीक है, इसका मात्रक क्या हो जाएगा? ओम हो जाएगा। ठीक है, प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है? ओम होता है। क्लियर हो गया। तो अब देखिए दोस्तों, इसमें यह भी बोला यह किन किन बातों पर निर्भर करता है। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं किन किन बातों पर निर्भर करता है। तो दोस्तों, किसी चालक का प्रतिरोध निम्न बातों पर निर्भर करता है। पहला लंबाई पर, दूसरा क्षेत्रफल पर। ठीक है, तो लंबाई को देख लीजिए। किसी भी चालक तार का प्रतिरोध आर चालक की लंबाई स्मॉल एल के अनुक्रमानुपाती होता है। ठीक है, ये पहला निर्भर करता है, आर अनुक्रमानुपाते स्मॉल एल। ठीक है, क्षेत्रफल दूसरा इसका हो जाएगा, किसी भी चालक तार का विद्युत प्रतिरोध आर चालक के अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल यानी एरिया, ठीक है, ए के व्युत्क्रमानुपाती होता है। जो प्रतिरोध होता है वह क्या होता है दोस्तों? क्षेत्रफल के क्या होता है? विपरीत होता है, यानी व्युत्क्रमानुपाती होता है। ठीक है, तो प्रतिरोध जो होता है वह क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती होता है, और लंबाई जो होता है वो क्या होता है? अनुक्रमानुपाती होता है। क्लियर हो गया दोनों कंसेप्ट। तो चलिए चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर थ्री। दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन जो है आपके एग्जाम में प्रत्येक साल पूछा जा रहा है, तो इसको तैयार रखिए। अगर ये सेम टू सेम प्रश्न नहीं आएगा तो इसी के आधार पर आपके एग्जाम में प्रश्न आ सकता है। ठीक है, अब रूल को तैयार रखिए, कंसेप्ट आपका तैयार रहेगा सब कुछ। ठीक है, देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री है, नीचे दिए गए चित्र में दिए गए विद्युत परिपथ में ए तथा बी बिंदुओं के बीच परिणामी प्रतिरोध का मान ज्ञात कीजिए। ठीक है, इनके बीच यहां से ए और बी के बीच परिणामी प्रतिरोध का मान ज्ञात करना है, प्रतिरोध यानी आर ज्ञात करना है। अब जब भी ऐसे चित्र दिया रहेगा और क्वेश्चन दिया रहेगा तो कैसे सॉल्व करना है उस पर ध्यान दीजिए। देखिए पहले आप श्रेणी क्रम में जाइए। श्रेणी क्रम में देखिए, यहाँ पे देखिए श्रेणी जो सीधे आप जुड़े हैं, एक ही लाइन में जुड़े होंगे, वो श्रेणी क्रम कहलाएगा। देखिए जो बिछड़ जाएंगे, देखिए यहाँ से देखिए अब ये समांतर क्रम हो जाएगा, ठीक है। तो पहले हमें ध्यान देना है श्रेणी क्रम पर। तो श्रेणी क्रम निकाल लेंगे तो क्या होगा दोस्तों, ध्यान दीजिए यहाँ पे ये आर वन की वैल्यू हो जाएगा two, two ohm, R two का थ्री ओम और आर थ्री का फोर ओम। तो आर वन बराबर टू ओम, are to बराबर थ्री ओम और आर थ्री बराबर फोर ओम, ठीक है। ये रहा श्रेणी क्रम की वैल्यू। लेकिन अब हम इसको समांतर क्रम में बनाएंगे, सीधे बनाएंगे, इसको पूरे को ऐड करेंगे तो आपका फार्मूला होता है श्रेणी क्रम के लिए प्रतिरोध का आर बराबर R one plus R two plus R three. आप प्लस करके जितने भी आप वैल्यू दिए रहेंगे are four are three five, तो सबको आपको जोड़ते चले जाना है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे आपका फार्मूला हो जाएगा आर बराबर R one plus R two plus R three. तो आर बराबर निकालोगे, आर वन का वैल्यू दो, are to का वैल्यू तीन और आर थ्री का चार, तो जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा नौ ओम, ठीक है। ये निकल गया श्रेणी क्रम में प्रतिरोध, ठीक है। अब श्रेणी क्रम में आपने प्रतिरोध जब निकाल लिया तब इसका पूरा वैल्यू यहाँ पे कितना हो जाएगा नौ ओम टोटल करने पर, ठीक है। अब नौ ओम आ जाएगा तो अब क्या करना है आपको, किस में निकालना है दोस्तों, ये तो आपने श्रेणी क्रम में निकाल लिया, इसको पूरा ऐड करके अब समांतर क्रम में निकालेंगे। तो समांतर क्रम में देखेंगे तो ये आपका आर वन हो जाएगा, ये आपका क्या हो जाएगा are to. तो आर वन बराबर नौ ओम, are to बराबर भी नौ ओम। अब समांतर क्रम के लिए फार्मूला क्या होता है, तो समांतर क्रम के लिए फार्मूला होता है एक बटा आर बराबर एक बटे आर वन प्लस एक बटे are to होता है, ठीक है। तो एक बटे आर बराबर एक बटे आर वन, आर वन का वैल्यू नौ है और are to का वैल्यू नौ है। देखिए हर समान रहता है तो अंश क्या होता है, जुड़ जाता है। तो एक बटे आर बराबर दो बटे नौ निकले, क्योंकि एक एक दो हो जाएगा, नीचे नौ है, नौ ही रहेगा। अब क्या करना है आपको, निकालना है आर. तो आर हम इसको पलट देंगे, जब पलटेंगे तो क्या होगा, आर बटे एक हो जाएगा, नीचे एक की वैल्यू नहीं होती, ठीक है। और ये क्या हो जाएगा, नौ बटे दो हो जाएगा। अगर नहीं पलटना है तो आप इसका क्रॉस गुणा कर दीजिए, एक बटे आर बराबर कितना है, दो बटे नौ है, नौ एक का नौ हो जाएगा, दो का आर में गुणा करेंगे टू are हो जाएगा, आर निकालोगे तो दो बटे में चला जाएगा, नौ बटे दो हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से भी हल कर सकते हो, ठीक है। अब देखिए दो से भाग नौ में करोगे चार दशमलव कितना आ जाएगा, पांच ओम। ओम क्यों लिखोगे, मात्रक आपको जरूर लिखना पड़ेगा दोस्तों, मात्रक नहीं लिखोगे तो नंबर वहां से आपका लेस कर दिया जाएगा, ठीक है। तो मात्रक पर विशेष ध्यान दीजिएगा। देखिए प्रतिरोध निकाल रहे हो तो इसका मात्रक ओम हो जाएगा, ठीक है। क्लियर हो गया। I hope कि ये क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे समझ में आ गया दोस्तों। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर। अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर, एक विद्युत बल्ब पर 250 वोल्ट और 200 वाट लिखा है, इसे 250 वोल्ट के मेन से जोड़ने पर बल्ब में कितनी अधिकतम धारा प्रवाहित होगी, बल्ब के प्रतिरोध की भी गणना कीजिए। यहां पे दो क्वेश्चन आपसे पूछ लिया है, पहला तो अधिकतम धारा प्रवाहित होगी यानी आई पूछ लिया गया है, दूसरा प्रतिरोध पूछ लिया गया, ठीक है। तो दो क्वेश्चन पूछा गया, तो करिए क्या, जब भी आप न्यूमेरिकल हर हल करें दोस्तों तो पहले जो जो मान दिया रहे उसको लिख लिया करें और जो पूछा रहे उसको भी लिख लिया करें, ठीक है। न्यूमेरिकल हल करने का यही सबसे बेस्ट तरीका होता है। तो सबसे पहले देख लेते हैं, देखिए दोस्तों दिया 250 वोल्ट, तो V बराबर आपका यहां पे हो जाएगा 250 वोल्ट। अब कैसे पता कि ये वोल्ट V बराबर ही होगा, क्योंकि विभवांतर का मात्रक होता है वोल्ट। तो जो वोल्ट दिया है ये विभवांतर यानी V का वैल्यू दिया है, V बराबर 250, ठीक है। अब ये दिया 200 वाट, वाट यानी पावर, ठीक है, सामर्थ्य, शक्ति का यहां पे दिया है, तो P बराबर होगा पावर, यहां से यानी सामर्थ्य की वैल्यू दिया गया है 200 वाट, ठीक है। अब आपसे पूछा है 250 वोल्ट के मेंस से जोड़ने पर बल्ब में कितनी अधिकतम धारा प्रवाहित होगी, तो धारा प्रवाहित होगी यानी धारा आई हो जाएगा। फिर बोला है बल्ब के प्रतिरोध की भी गणना कीजिए, प्रतिरोध यानी आर आपसे यहां पे पूछा गया, दो वैल्यू आपसे पूछा गया है। तो सबसे पहले आप आर निकाल लीजिए, आर निकालेंगे तभी आई निकल पाएगा, ठीक है, क्योंकि आर जब पता रहेगा तो आपका देखिए फार्मूला होता है आर बराबर वी अपान आई, ठीक है। जब आर आपका पता हो जाएगा तो यहां से हम आई को निकालेंगे। तो पहले हम आर को निकालेंगे, आर का प्रतिरोध निकालेंगे, तो प्रतिरोध के लिए फार्मूला क्या होता है दोस्तों, आर। अब देखिए प्रतिरोध के लिए फार्मूला लिखना है, लेकिन किसमें संबंध होना चाहिए, वी और पी में। तो आर वी और पी में संबंध क्या होता है, आर बराबर वी स्क्वायर अपान पी होता है, ठीक है, क्लियर हो गया। अब देखिए आर बराबर यहां से आपको निकालना है, आर बराबर वी स्क्वायर, तो स्क्वायर यानी हम वी का वैल्यू दो बार लिख सकते हैं गुणा करके, तो 250 गुणते 250 बटे कितना हो जाएगा यहाँ पे 200, P की वैल्यू कितना दिया है 200, 200 रखे देखिए एक शून्य से एक शून्य, एक शून्य से एक शून्य यहाँ पे क्या हो जाएगा कैंसिल हो जाएगा, ऊपर बचा 25 गुणते 25, 25 25 हमें 625, नीचे दो है तो दो लिख दीजिए। अब देखिए इसको तीन से आप कैंसिल करेंगे, दो तिया छः, दो एक का दो और दो दूनी चार, एक बचेगा दशमलव लगेगा दस हो जाएगा, दो पंचे दस। अब आपने निकाला क्या प्रतिरोध, तो प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है ओम, तो यहां पे आप लिख देंगे क्या ओम, ये आपका निकल गया प्रतिरोध। अभी आपसे धारा भी पूछा है, तो धारा बराबर क्या होता है दोस्तों, यहां पे देखिए आई बराबर V upon R, main formula तो होता है आर बराबर V upon I, but यहां से अगर आई को हम यहां पक्षांतर करेंगे तो आर यहां पे आ जाएगा, ठीक है, तो इसलिए आपका आई बराबर हो जाएगा वी अपान आर. तो आई निकालना है आपको, धारा निकालना है, तो आई आपका ऐसे रहेगा, v का वैल्यू दिया 250, r की वैल्यू अभी आपने निकाला 312.5, तो 312.5 रखिए। देखिए अब यहाँ पे दशमलव था, जब दशमलव हम कैंसिल करेंगे तो ऊपर एक जीरो और बढ़ जाएगा, 250 था लेकिन एक जीरो मैंने और बढ़ा दिया, नीचे कितना है 3125, तो नीचे 3125 लिखिए। अब 3125 से जब 2500 में भाग करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा जीरो दशमलव आठ एम्पियर। आप भाग करके देख भी सकते हैं, ठीक है, क्योंकि वीडियो मुझे ज़्यादा लंबा नहीं बनाना इसलिए मैं यहाँ पे वीडियो में भाग नहीं करके बताऊंगा। क्लियर हो गया? तो चलिए चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर फाइव।
अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर फाइव, हीमोग्लोबिन क्या है, यह कहां पाया जाता है, श्वसन क्रिया में इसकी क्या भूमिका है। देखिए दोस्तों अगर आपसे पूछे हीमोग्लोबिन क्या है या आपसे थोड़ा चेंज कर दे, हीमोग्लोबिन ना पूछकर हिंदी में पूछ ले रुधिर वर्णिका क्या है, तो आप कंफ्यूजन में मत पड़िएगा। इसलिए मैंने कोष्टक में यहां पे लिख दिया है रुधिर वर्णिका, ठीक है। देखिए एग्जाम में क्या होता है, थोड़ा सा वर्ड चेंज कर देता है, सारे बच्चे कंफ्यूज में हो जाते हैं। तो आपको कंफ्यूज में नहीं पढ़ना है, आपको कंफ्यूज होना ही नहीं है दोस्तों। जैसे मैं बता रहा हूं, अगर आप सभी क्वेश्चनों को तैयारी कर रहे हैं तो आपके एग्जाम में एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, मैं बता दे रहा हूं, बार बार बता रहा हूं दोस्तों, मैं गारंटी भी ले रहा हूं इसका कि आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन जब छूट जाएगा, मेरे बताए हुए क्वेश्चनों से बाहर आ जाएगा, तब मुझे कमेंट करके आप कहिएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं दोस्तों हीमोग्लोबिन क्या है। तो पहले जान लीजिए, हीमोग्लोबिन यानी रुधिर वर्णिका पृष्ठवंशियों की लाल रक्त कोशिकाओं और कुछ अपृष्ठवंशियों के ऊतकों में पाया जाने वाला लौह युक्त ऑक्सीजन का परिवहन करने वाला धातु प्रोटीन है, ठीक है। क्या है दोस्तों, धातु प्रोटीन है। थोड़ा वर्डों को आप अच्छे समझेंगे तो कंफर्म हो जाएगा। अब आपसे पूछ लिया यह कहां पाया जाता है, तो मैंने अगले कंसेप्ट लिखे पैराग्राफ चेंज कर देना होगा। एग्जाम में जब भी आप लिखिएगा तो पैराग्राफ को चेंज कर दीजिएगा। देखिए मैंने पैराग्राफ यहां से चेंज करके लिख दिया, ठीक है। एरो इसलिए दर्शाया ताकि आप समझ सको मैंने पैराग्राफ चेंज किया है, ठीक है। तो देखिए यह लाल रुधिर कणिकाओं में पाया जाता है। कहां पाया जाता है दोस्तों? लाल रुधिर कणिकाओं में पाया जाता है या लाल रुधिराणुओं में पाया जाता है। अब ये बोल दिया श्वसन क्रिया में इसकी क्या भूमिका है, तो चलिए जान लीजिए लेते हैं दोस्तों श्वसन क्रिया में इसकी क्या भूमिका है। तो रक्त में मौजूद हीमोग्लोबिन फेफड़ों या गिलों से शरीर के शेष भाग को ऑक्सीजन का परिवहन कराता है या करता है, जहां वह कोशिकाओं के प्रयोग के लिए ऑक्सीजन को मुक्त कर देता है। क्लियर हो गया दोस्तों। तो चलिए अब चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्वेश्चन है आपका दोस्तों, श्वसन तथा श्वासोच्छ्वास में अंतर लिखिए। तो देखिए मैंने एक तरफ लिख दिया श्वसन और एक तरफ लिख दिया श्वासो श्वासोच्छ्वास, ठीक है। तो देखिए दोस्तों इसमें आपसे क्या होगा, दीर्घ उत्तरी में भी प्रश्न पूछा जा सकता है, लघु में पूछा जा सकता है और अति लघु में भी पूछा जा सकता है। अंतर ही पूछना है, तो जब अंतर पूछेगा अगर आप लघु में लिखेंगे तो तीन पॉइंट लिख दीजिएगा, दीर्घ में लिखेंगे तो चार पॉइंट लिख दीजिएगा और अति में लिखेंगे तो एक पॉइंट लिख दीजिएगा, ठीक है। आप तैयार कर लीजिए, मैंने यहाँ पे देखिए चार पॉइंट दिए हैं, ठीक है। तो चारों में आप तैयार कर लीजिए, दीर्घ के लिए काम भी हो जाएगा, लघु के लिए भी काम हो जाएगा और अति लघु के लिए भी काम हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए श्वसन, अब अंतर बताना है, तो श्वसन एक अपचयी क्रिया है जिसमें ग्लूकोज का ऑक्सीकरण होता है, जिससे कार्बन डाइऑक्साइड और ऊर्जा उत्पन्न होती है, ये श्वसन।
अब श्वासोच्छ्वास क्या है? यह एक भौतिक प्रक्रिया है जिसमें शरीर ऑक्सीजन का अंतर्ग्रहण और कार्बन डाइऑक्साइड का वही क्षेपण करता है। ये श्वासोच्छ्वास का है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों दूसरा पॉइंट है, यह क्रिया कोशिकाओं के अंदर होता है। श्वसन जो होता है ये कोशिकाओं के क्या होता है, अंदर होता है। और श्वासोच्छ्वास को देख लीजिए, यह क्रिया कोशिकाओं के बाहर श्वसनांगों में होती है, ठीक है। अब श्वसन में देखिए, इस क्रिया में एंजाइम्स की आवश्यकता होती है, श्वसन में एंजाइम्स की आवश्यकता होती है और श्वासोच्छ्वास में इसमें ऊर्जा उत्पन्न नहीं होती है, ठीक है। चौथा पॉइंट है दोस्तों, श्वसन में इस क्रिया में बाह्य श्वसनांगों की आवश्यकता हो भी सकती है और नहीं भी, लेकिन श्वासोच्छ्वास में है इसमें बाह्य श्वसनांगों की आवश्यकता होती है। क्लियर हो गया दोस्तों। और जितने भी क्वेश्चन को करा रहा हूं आप लिखते चलिए, एक नोट्स तैयार रखिए, क्योंकि ये नोट्स जो है आपको अच्छे मुकाम तक पहुंचाएगा, ठीक है। चलिए देख लेते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवन को। तो चलिए दोस्तों मैं क्वेश्चन नंबर सेवन को पढ़ रहा हूं, देखता हूं इसमें क्या बोला है। तो, तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवन है, हार्मोन्स तथा एंजाइम में अंतर लिखिए। तो मैंने एक तरफ लिख दिया हार्मोन्स और एक तरफ लिख दिया एंजाइम्स, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं दोस्तों, हार्मोन्स क्या होता है, इनका अणुभार कम होता है। एंजाइम्स क्या होता है, इनका अणुभार अधिक होता है, ठीक है। हार्मोन्स में इनका वितरण रुधिर द्वारा होता है, एंजाइम्स में ये नलिकाओं द्वारा संबंधित अंगों तक पहुंचाते हैं, ठीक है। तीसरा पॉइंट है, यह अंतःस्रावी ग्रंथियों द्वारा स्रावित होता है और यह अंतःस्रावी ग्रंथियों द्वारा स्रावित होता है। वही ये क्या हो गया, अंत हो गया, और ये क्या हो गया, बही हो गया। एक को याद करेंगे दूसरा ऑटोमेटिक आपका याद हो जाएगा, ठीक है। अब चौथा पॉइंट है, कुछ हार्मोन्स जल में अघुलनशील परंतु वसा में घुलनशील होते हैं। चौथा है, सभी एंजाइम जल में घुलनशील होते हैं, ठीक है। लास्ट पॉइंट है पॉइंट नंबर फाइव, ये प्रोटीन अमीनो अम्ल स्टीराइड्स या इनके व्युत्पन्न होते हैं, ठीक है। और पांचवा ये है, ये कोलाइडी प्रकृति के प्रोटीन्स होते हैं। क्लियर हो गया दोस्तों, लिख लिया आपने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर एट। तो देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर एट है, द्विनिषेचन तथा त्रिक संलयन किसे कहते हैं। तो निषेचन के दौरान पराग नलिका का बीजांड में बीजांड द्वार द्वारा प्रवेश होता है। यहाँ पराग नलिका दोनों पर नर युग्मकों को मुक्त कर देती हैं। इनमें से एक नर युग्मक अंडकोशिका से संलयित होकर युग्मज बनाता है, इसे सत निषेचन कहते हैं। तथा दूसरा नर युग्मक द्वितीयक केंद्रक से संयुग्मित होकर त्रिगुणित भ्रूण पोष भ्रूण पोष केंद्रक बनाता है। इस प्रक्रिया को त्रिक संलयन कहते हैं, क्योंकि इसमें तीन अगुणित केंद्रकों का संलयन होता है। इस प्रकार आवृतबीजी पादपों के लैंगिक जनन में द्विनिषेचन तथा त्रिक संलयन होता है, ठीक है। ये रहा आपका दोस्तों आंसर, आप इसको नोट कर लीजिए, एक दो बार रिवीजन करिए और बिना रिवीजन करके बिना देखे इसको लिखने का प्रयास करिए, ठीक है। ऑटोमेटिक कोई भी क्वेश्चन ऐसे आप प्रयास करेंगे दो से चार बार तैयार हो जाएगा, ठीक है। चलिए देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर नाइन, मेंडलीफ का आवर्त नियम क्या है, इसकी व्याख्या कीजिए। दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, लिख लीजिएगा इसको तो मत ही छोड़िएगा। मेंडलीफ का आवर्त नियम क्या है, इसकी व्याख्या कीजिए। मेंडलीफ के आवर्त नियम के अनुसार तत्वों के भौतिक और रासायनिक गुण उनके परमाणु भारों के आवर्ती फलन होते हैं, अर्थात तत्वों को उनके परमाणु भारों के बढ़ते क्रम में रखने पर समान गुणों वाले तत्व एक नियमित अंतराल के बाद आते हैं, ठीक है। ये रहा दोस्तों मेंडलीफ के आवर्त नियम और मैंने इसका यहाँ पे व्याख्या भी कर दिया है, ठीक है। उम्मीद करता हूं आपने इसको लिख भी लिया है और इसको आप तैयार भी कर लेंगे। तो चलिए दोस्तों अब चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर टेन। अब देखिए दोस्तों question number ten, question number ten है संक्रमण तत्व क्या है, इनके मुख्य लक्षण लिखिए। अब आपसे लक्षण पूछे या विशेषता पूछे तब आप टेंशन में उतर जाइए, अरे सर तो लक्षण लिखा है विशेषता कहां से पूछ लिया। तो भाई लक्षण और विशेषता या गुण पूछ ले तो तीनों का आंसर आपको यही देना है जो मैं लिखा रहा हूं, ठीक है। आंसर आप जब आप यही लिखोगे तो आपको पूरा का पूरा नंबर मिलेगा, एक भी नंबर लेस नहीं होगा। आप वर्ड से मत घबराए जाइएगा। वहां पे देखिए एग्जामिनर जो होते हैं, जो मॉडल पेपर बनाते हैं, वो थोड़ा वर्ड को ही चेंज करते हैं, ठीक है। और इसी से आप कंफ्यूजन पड़ जाते हो, याद किया भी क्वेश्चन को आप नहीं लिख कर आते हो, ठीक है। तो ये आपको कमियां नहीं करना एग्जाम में। जितने भी मैं क्वेश्चन कर, तैयार करा रहा हूं आप सबको तैयार रखिए। वर्ड को पहचानिए कि हाँ हमने इस वर्ड को पढ़ा, यही पूछा है, मुझे यही लिखना है, ठीक है। इस पर फोकस करिए, आपको आपका एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा आपके एग्जाम में। देखिए दोस्तों संक्रमण तत्व क्या है, इनके मुख्य लक्षण लिखिए। तो संक्रमण तत्व जान लीजिए। संशोधित आवर्त सारणी में जिन तत्वों के गुण सेतु तत्वों से कम समानता प्रदर्शित करते हैं उन्हें संक्रमण तत्व कहते हैं। अब आप इसके विशेषता या लक्षण को देख लीजिए। संक्रमण तत्वों के निम्नलिखित लक्षण या विशेषता होते हैं, ठीक है, या विशेषता हैं। तो पहले को देखते हैं, संक्रमण तत्व रंगीन आयन बनाते हैं, पहला हो गया इनकी विशेषता। दूसरा है संक्रमण तत्व परिवर्तनशील संयोजकता प्रदर्शित करते हैं। तीसरा देखिए दोस्तों, संक्रमण तत्वों से संकुल यौगिक बनाने की प्रवृत्ति पाई जाती है। चौथा पॉइंट है संक्रमण तत्व संकीर्ण लवण बनाते हैं। पांचवा पॉइंट है संक्रमण तत्वों में समचुंबकीयता पाई जाती है। क्लियर हो गया दोस्तों, लिख लीजिए इसको भी। चलिए इस वीडियो का हम लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन।
क्वेश्चन नंबर इलेवन है, अच्छे साबुन की विशेषता या गुण या लक्षण लिखिए। आपसे यहां भी देखिए दोस्तों, मैं बार बार समझा रहा हूं, वर्ड से आप भाग मत जाइए एग्जाम में, ठीक है। वर्डों को आप कंफर्म रखिए बस। विशेषता, गुण, लक्षण आपसे कुछ भी पूछे तो यहां पे आपको इस तरीके से उत्तर देना है, ठीक है। अच्छे साबुन की विशेषताएं या गुण लिखिए। तो अच्छे साबुन की निम्नलिखित गुण या विशेषताएं होती हैं। पहला, साबुन क्षार रहित होना चाहिए। दूसरा पॉइंट, प्रयोग में लाने पर साबुन चटकना नहीं चाहिए। तीसरा पॉइंट, साबुन एल्कोहल में विलय होना चाहिए। चौथा पॉइंट, साबुन में जल की मात्रा 10% से अधिक नहीं होनी चाहिए। पांचवा पॉइंट, इसमें कीटा-, कीटाणुनाशक पदार्थ मिले होने चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। कैसा लगा ये वीडियो? वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और, और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। दोस्तों दोस्तों के साथ शेयर करेंगे तो उनका भी कुछ हेल्प हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपके ऑल सब्जेक्ट का कोर्स कराया जा रहा है, वो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों का। तो इधर उधर मत भटकिए दोस्तों, चैनल से जुड़ जाइए और इसका पूरा लाभ उठाइए। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों चलिए हम आपसे मिलते हैं हम अगले वीडियो में ऐसे ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।